नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 24 नवंबर 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। बहुत कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर में, जैसे कि आज का जो अधिकतम करंट अफेयर है वह पूरा का पूरा डेडिकेटेड है मध्य प्रदेश गौरव सम्मान। काफ़ी सारे लोगों को यह सम्मान दिया गया और काफ़ी समय से मैं सोच रहा था कि इस पर एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँ, तो अभी हाल ही में इससे संबंधित पूरा का पूरा डाटा मेरे पास अवेलेबल था, तो that is why I make this full of video for this. और आप लोगों से पूछना चाहूँगा, अगर जो लोग पटवारी का एग्ज़ाम देने वाले हैं और उन लोगों को कौन सा पोर्शन जिसमें लग रहा है उन्हें दिक्कत है, तो आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में कहिए। सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं कुछ तैयार करने की कोशिश ज़रूर से ज़रूर करूँगा। पहले आप लोगों का फीडबैक चाहिए तो आप लोग ज़रूर ज़रूर अपना फीडबैक दें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का 24 नवंबर 2022 का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं मध्य प्रदेश गौरव सम्मान, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। हमारा इसके पहले आपको बता देना चाहूँगा, मध्य प्रदेश एक जिला एक उत्पाद योजना पूरी की पूरी मैंने ट्रिक के माध्यम से अपलोड कर दी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मिर्जापुर के एक किरदार हैं और इसी तरीके से आप देखेंगे मिर्जापुर से भी काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने लिंक किए हैं। काफ़ी ईजी ट्रिक है, आपको केवल एक बार वीडियो देखना है, इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना। Yes, you don't need to do anything for that. आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करने ला है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के बाद आपको केवल केवल एक बार फैक्ट्स को पढ़ना है और वीडियो को पहले देखना है, फिर तो आपको फैक्ट पढ़ने की भी जरूरत नहीं रहेगी। This is my guarantee to you all. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का करंट अफेयर सेशन। हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने पर्यावरण एवं जल संरक्षण की श्रेणी में किसे मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया? काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। आपका ऑप्शन नंबर एक है नर्मदा समग्र संस्था को, सेकंड है आपका संजीवनी संस्था को, सरस्वती ज्ञान संस्था को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको दोबारा से समझा देना चाहूंगा, यह जो अवार्ड है यह किसके लिए दिया गया है? मध्य प्रदेश सरकार ने दिया है। पर्यावरण साथ ही साथ जल संरक्षण की श्रेणी में यह अवार्ड दिया गया है और 2022 का यह अवार्ड है। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर एक नर्मदा समग्र संस्था, जो कि भोपाल से संबंधित है। काफी अधिक इंपॉर्टेंट है और इसी संस्था को यह अवार्ड प्रोवाइड किया गया है। क्या नाम है इस संस्था का? नर्मदा समग्र संस्था। काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। I hope you will remember that. तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। वीरतापूर्ण कार्य के लिए किसे मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया? यह भी काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। आप सभी को मालूम होना चाहिए, ये जो पूरा का पूरा मध्य प्रदेश जो गौरव सम्मान है यह विभिन्न प्रकार की श्रेणियों में दिया गया है। काफ़ी सारे लोगों को दिया गया है। वीडियो काफ़ी बड़ी हो सकती थी तो इसके एक फेज में पहले पुराना डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर जरूर चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टेलीग्राम चैनल पर आप जाएंगे, स्क्रॉल करते हुए पीछे देखेंगे तो मध्य प्रदेश गौरव सम्मान का एक पार्ट मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूँ, तो उसको जरूर जरूर देखिएगा। विभिन्न प्रकार के करंट अफेयर में मैंने थोड़ा थोड़ा करके उसे बताया और यह वीडियो परिपूर्ण है, इसके अलावा आपको कुछ और देखने की जरूरत नहीं है। तो देखते हैं वीरतापूर्ण कार्य के लिए किसे मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। आपका ऑप्शन नंबर एक है हार्क फोर्स, hockey team, Madhya Pradesh police या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या है? आपका ऑप्शन नंबर एक है हाक फोर्स। अब यहाँ पर आपको ट्रिक बता देता हूँ, याद रखिए, क्योंकि हम हमेशा आपको कोशिश करते हैं ट्रिक के माध्यम से समझाने की। वीरतापूर्ण कार्य कौन करेगा बताइए? वीरतापूर्ण कार्य कौन करेगा? वीरतापूर्ण कार्य केवल करेगी हमारी फोर्स करेगी, चाहे वह पुलिस फोर्स हो या फिर आर्मी फोर्स हो। वीरतापूर्ण कार्य तो कौन करेगा? फोर्स ही करेगी। कौन करेगा? फोर्स। तो आपको उससे फोर्स से आपको लिंक कर लेना है और हाक फोर्स आपका राइट आंसर होगा। तो इस श्रेणी का जो अवार्ड है आपको ईजी तरीके से याद होगा जाएगा। You don't need to do any work for that. अब आपको बताता हूँ सेकंड, जो पहले वाला हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था उसकी भी ट्रिक आप लोगों को यहाँ पर मैं फटाफट बता देता हूँ। अब आपको याद रखना है जल संरक्षण कौन करेगा। जल संरक्षण से पर्यावरण संरक्षण एक जैसी चीज़ है, दोनों को लिंक करना कोई बड़ी बात नहीं। अब इन दोनों का संरक्षण कैसे होगा? इन दोनों का पूरा का पूरा संरक्षण क्या होगा? नर्मदा समग्र से होगा। अर्थात आपको केवल केवल इतना याद रखना है कि नर्मदा अपने आप में ही समग्र रूप से पर्यावरण एवं जल संरक्षण करती है। इस तरीके से आपको याद रखना है। हम लोग नर्मदा नदी को माँ का दर्जा देते हैं मध्य प्रदेश में दोस्तों, तो आपको याद रखना है माँ नर्मदा ही समग्र रूप से जल संरक्षण एवं पर्यावरण संरक्षण करेंगी, क्योंकि वह कौन है? वह मध्य प्रदेश की जीवन रेखा है। कौन है? मध्य प्रदेश की जीवन रेखा है नर्मदा जी। तो आपको याद रखना है माँ नर्मदा क्या करेंगी? पर्यावरण एवं जल का संरक्षण करेंगी। आपको याद हो जाएगा। क्या याद करना है? नर्मदा समग्र रूप से क्या करेंगी? पर्यावरण एवं जल का संरक्षण करेंगी। कौन करेंगी? नर्मदा करेंगी। तो आपको याद रखना है क्योंकि मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी यही है। तो इस तरीके से आपको इसको लिंक करके याद कर लेना है। और यहाँ पर तो आपको याद ही हो गया, वीरतापूर्ण कार्य कौन करेगा? फोर्स करेगी। वीरतापूर्ण कार्य कौन करेगा दोस्तों? फोर्स ही करेगी। और कौन सी फोर्स करेगी? हॉक फोर्स करेगी, हॉक। तो आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। I hope you will remember that. तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सामाजिक सुधार श्रेणी में मध्य प्रदेश के गौरव सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? आपको ऑप्शन नंबर एक है सहारा परिवार, गायत्री परिवार, ब्रह्म कुमारी संस्था या फिर इनमें से कोई नहीं। अब आपको एक कहानी सुनाता हूँ, याद रखिएगा, इस लिंक ट्रिक से ही आपको यह पूरा का पूरा याद हो जाएगा। तो कहानी कुछ इस प्रकार है दोस्तों। सामाजिक सुधार कैसे होगा आप बताइए मुझे। सामाजिक सुधार होगा हमारे संस्कारों से, हमारे धर्म से। और धर्म में क्या है दोस्तों, आप सभी को मालूम है, हम सभी पढ़ते हैं ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। यह गायत्री मंत्र है, हर व्यक्ति जानता है। सनातन धर्म में काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रखता है गायत्री मंत्र। तो दोस्तों आपको याद रखना है, जो सामाजिक सुधार होगा वह किससे होगा? गायत्री मंत्र के पढ़ने से होगा। जब पूरा परिवार साथ में बैठकर गायत्री मंत्र का जाप करेगा तभी दोस्तों क्या होगा? समाज का सुधार होगा। क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है? परिवार ही समाज की सबसे छोटी इकाई है। और जब परिवार साथ में बैठकर क्या करेगा? गायत्री मंत्र पढ़ेगा, जो सभी को मालूम है, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जब परिवार साथ में बैठकर यह मंत्र का जाप करेगा, अर्थात गायत्री परिवार, समझ जाएंगे आप दोस्तों, तो इसी से सामाजिक सुधार होगा। तो जो सामाजिक सुधार की श्रेणी है उसमें मध्य प्रदेश गौरव सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? गायत्री परिवार को सम्मानित किया गया है। यह आपकी ट्रिक थी, I hope you will remember. तो आपको याद रखना है, वीरतापूर्ण कार्य कौन करेगा?
फोर्स करेगी। कौन सी फोर्स करेगी? हार्क फोर्स करेगी। सामाजिक सुधार कैसे होगा? जब पूरा परिवार साथ में बैठकर गायत्री मंत्र का जाप करेगा तो सामाजिक सुधार तो हो ही जाएगा। और एक और मैं पीछे आप लोगों को बता ही चुका हूं, तो I hope you will remember that. अर्थात पर्यावरण एवं जल संरक्षण कैसा होगा? नर्मदा अपने आप में ही समग्र रूप से पर्यावरण एवं जल संरक्षण है, तो यह भी आप लोग याद कर सकते हैं। आपको कोई भी बर्डन अवश्य अनावश्यक रूप से आपको देने की जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं हम जन भागीदारी की व्यक्तिगत श्रेणी में किसे मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। अब आपको याद रखना है यह अवार्ड दो तरीके के दिए गए हैं, कुछ व्यक्तिगत दिए गए हैं, कुछ संस्थाओं को दिए गए हैं। तो अभी हमने देखे भाई पूरे के पूरे क्या थे, संस्थाओं को दिए गए थे। अब हम देखेंगे व्यक्तिगत अर्थात इंडिविजुअल कौन सी पर्सन है, उनके नाम होंगे, कौन वह व्यक्ति हैं जिन्हें यह सम्मान दिया गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर एक है श्री विजय मोहन तिवारी को, राजकुमार तिवारी को, रामकुमार तिवारी को, अरविंद मालवीय को, या फिर आपका थर्ड है राधिका सिंह को। तो आपको याद रखना है जन भागीदारी से क्या होगी, जन भागीदारी से ही दोस्तों विजय होगी। बस आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन। तो जन भागीदारी से क्या होगी, जब कंधों से मिलते हैं कंधे, तो जब कंधों से कंधे मिलेंगे अर्थात जन भागीदारी होगी तो क्या होगी, हम लोगों की विजय होगी और तभी जाके मध्य प्रदेश गौरव सम्मान मिलेगा। तो आपको याद रखना है जन भागीदारी से क्या होगा, विजय मिलेगी। क्या मिलेगी दोस्तों, विजय पताका लहराएंगे जन भागीदारी से। तो आपको याद रखना है कि जन भागीदारी की व्यक्तिगत श्रेणी में किसे मिला है, विजय मोहन तिवारी जी को यह अवार्ड दिया गया है। तो I hope आप लोगों को काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रिक अच्छी लग रही होगी। अगर ट्रिक्स अच्छी लग रही हैं तो जरूर जरूर वीडियो में के कमेंट सेक्शन में जाकर आप लोग कमेंट करिए और एक जुलाई के उत्पाद की ट्रिक को देखना ना भूलिए। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, अपकमिंग जितने भी एग्जाम उन सभी के लिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट होने वाला है और पटवारी एग्जाम के लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेंगे। और इसके साथ ही साथ पटवारी एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर आपको कुछ भी इंपॉर्टेंट जो आपको कमी लग रही है, आप लोग सोच रहे हैं कि यह नोट्स अवेलेबल नहीं है, चाहे वह प्रबंधन के हो किसी के भी हो, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, वहाँ पर मैं पूरे के पूरे शेयर कर दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं शिक्षा एवं खेलकूद की श्रेणी में। याद रखना आपको शिक्षा एवं खेलकूद की श्रेणी में व्यक्तिगत श्रेणी में किसे मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। आपका ऑप्शन नंबर एक है रोवीना फ्रांसिस, मीना शुक्ला, लता शर्मा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों रोवीना फ्रांसिस। मैं शुरू में बता चुका हूँ यह जबलपुर से संबंधित है। जब मैंने एक जुलाई को उत्पाद, सॉरी दोस्तों, जब मैंने आप लोगों को यह मध्य प्रदेश गौरव सम्मान थोड़ा थोड़ा करके मैं बता रहा था, उस समय मैंने इनके बारे में आपको बताया था, तो आपको याद हो ही जाएगा। अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को जरूर देखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नहीं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उस पर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको यह पूरी की पूरी वीडियो मिल जाएगी। तो देखते हैं हम पूरा क्रम से। मध्य प्रदेश गौरव सम्मान 2022 मुख्यमंत्री श्री चौहान ने पर्यावरण एवं जल संरक्षण की श्रेणी में नर्मदा समग्र संस्था जो कि भोपाल से संबंधित है उसे यह अवार्ड दिया। वीरतापूर्ण के लिए आपको मालूम है केवल केवल फोर्स करेगी वीरतापूर्ण काम। और सामाजिक सुधार की श्रेणी में किसे किया गया है, सामाजिक सुधार जब ही होगा जब परिवार गायत्री मंत्र का जाप करेगा। एवं महिला एवं बच्चों की विकास श्रेणी में सेवा भारती मध्य भारत को यह अवार्ड दिया गया है, तो आपको याद रखना है। सेकंड पॉइंट हम देखते हैं किनको दिया गया है। तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जनभागीदारी और सामाजिक प्रबंधन में व्यक्तिगत श्रेणी में श्री विजय मोहन को दिया है। संस्थागत श्रेणी में दोस्तों यही अवार्ड किसको दिया है? छप्पन दुकान को दिया है। और शिक्षा एवं खेलकूद की श्रेणी में किसे दिया है? रुबीना फ्रांसिस को दिया है। और संस्थागत श्रेणी में सरस्वती शिक्षा परिषद को दिया है। स्वस्थ एवं पोषण क्षेत्र में किसे दिया है? व्यक्तिगत श्रेणी में विनायक लोहानी को दिया गया है। और संस्थागत श्रेणी में अनाइक्स एंड प्रोडक्ट प्राइवेट लिमिटेड तथा जनसेवा के क्षेत्र में आरुषि संस्था भोपाल को मध्य प्रदेश गौरव सम्मान के लिए शुभकामना दी गई है। आज का एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राज्य स्तर पर स्कॉच अवार्ड किस ऐप को मिला है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आयुष केयर ऐप को यह अवार्ड मिला है। और यह ऐप किससे संबंधित है, यह ऐप क्या करता है, तो आपको बताना चाहूंगा। आयुष केयर ऐप के माध्यम से घर बैठे निःशुल्क लाइव वीडियो कॉल पर आयुष चिकित्सा विशेषज्ञों द्वारा नागरिकों को परामर्श दिया जा रहा है। इस ऐप को अब तक पचास हजार से अधिक नागरिकों द्वारा डाउनलोड किया जा चुका है। चिकित्सा के क्षेत्र में विशेष सुविधा के लिए आयुष केयर ऐप को राष्ट्रीय स्तर पर स्कॉच अवार्ड भी प्रदान किया जा चुका है। आज के आपके क्वेश्चन है, जरूर जरूर कमेंट सेक्शन में इसका जवाब दीजिएगा। शिल्प गुरु सम्मान से किसे सम्मानित किया जाएगा? नेक्स्ट है आपका बम्बोलिया लोकगीत किस क्षेत्र से संबंधित है? Thank you so much watching this video.